KKR ने पानी की तरह पैसा बहाया तो gavaskar को गुस्सा आया। ipl से पहले KKR के किस फैसले से नाखुश है लिटिल मास्टर? भारत के महान बल्लेबाज sunil gavaskar एक ऐसे लीजेंड हैं जो कभी भी कोई भी बात कहने में संकोच नहीं करते। अगर उन्हें खेलों से जुड़ा हुआ कोई भी फैसला पसंद नहीं आया तो वे उसे कहने में जरा भी नहीं हिचकते। sunil gavaskar ने ipl 2024 से पहले kolkata knight riders के एक फैसले की आलोचना की है और कहा है कि इतने पैसों का हकदार कोई खिलाड़ी नहीं है। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान sunil gavaskar ने mitchell starc पर 24 करोड़ 75 लाख रुपए खर्च करने के KKR के फैसले पर सवाल उठाए हैं और कहा है कि कोई भी खिलाड़ी इतने पैसों का हकदार नहीं है। sunil gavaskar ने mitchell starc के KKR में जाने के बारे में बात करते हुए कहा कि कोई भी खिलाड़ी उस तरह के पैसे के लायक नहीं है। starc ने ipl इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी बनने का ऑस्ट्रेलियाई कप्तान pat cummins का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। pat cummins 20 करोड़ 50 लाख रुपए में खरीदे गए थे। sunil gavaskar ने कहा, मुझे नहीं लगता कि कोई भी उस तरह के पैसे के लायक है। यदि starc प्रभाव छोड़ सकते हैं और अपने द्वारा खेले गए 14 मैचों में से 4 मैचों में भी जीत दिला सकते हैं तो आप कह देंगे कि इतना भारी भरकम पैसा उनके लिए सार्थक है। गौरतलब है कि mitchell starc ने टूर्नामेंट के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी बनकर ipl में जोरदार वापसी की है। KKR ने ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज को अपनी टीम में शामिल करने के लिए ipl इतिहास की सबसे लंबी बोली लगाई थी। mitchell starc पर KKR ने 24 करोड़ 75 लाख रुपए खर्च किए थे। 8 साल बाद ipl में करेंगे वापसी। ऑस्ट्रेलिया के धुरंधर तेज गेंदबाज mitchell starc 8 साल बाद ipl में वापसी कर रहे हैं। इससे पहले वे 2014 और 2015 में आरसीबी के लिए ipl खेल चुके हैं और ipl में अब तक खेले गए कुल 27 मुकाबलों में starc ने 34 विकेट हासिल किए हैं। starc ipl 2018 के सीजन में भी KKR का हिस्सा थे, लेकिन चोट की वजह से वे एक भी मैच नहीं खेल पाए थे और KKR ने उन्हें उस सीजन के लिए 9.4 करोड़ रुपए में खरीदा था। लेकिन starc के दाहिने पैर में चोट लग गई थी और वे 2018 के ipl में हिस्सा ही नहीं ले सके थे।